हेलो गाइस, आई होप कि आप सब लोग घर पर सेफ है। तो हमारे आज के स्टोरी का टाइटल है The Beggar, जिसके राइटर का नाम है एंटन चेखोव। ये स्टोरी स्टार्ट होती है एक Beggar से जो बीच रोड में भीख मांग रहा था। वो कहता है, प्लीज़ मुझे कोई खाने के लिए दे दो, मैं तीन दिन से भूखा हूँ, मेरे पास अच्छे रूम में रहने के लिए पैसे नहीं है। वो अब एडवोकेट जिसका नाम था सरजी, उसे कहता है, पहले मैं एक स्कूल में टीचिंग का काम करता था, बट मेरे कुछ कॉलेग्स ने मेरे साथ धोखाधड़ी किया और वो जॉबलेस हो गया। सरजी ने जब उस Beggar की कंडीशन देखा तो वो शॉक हो गया। वो Beggar बहुत थका हुआ पीटा हुआ दिख रहा था। सरजी को लग रहा था जैसे उसने उस आदमी को पहले कहीं देखा है। वो उसे बताता है, एक साल पहले मुझे रशिया से जॉब ऑफर आया था, बट कंडीशंस ठीक ना होने की वजह से मैं वहाँ जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर पाया। सरजी अब उस Beggar को कहता है, शायद परसों मैंने तुम्हें किसी स्ट्रीट में देखा है और मैंने तुम्हें वहाँ पर ये कहते भी सुना था कि तुम किसी इंस्टीट्यूशन के स्टूडेंट हो जिस इंस्टीट्यूशन से निकाल दिया गया है। Beggar शौक था। वो कहता है, मैं स्कूल टीचर हूँ, अगर तुम्हें अब भी डाउट है तो मैं तुम्हें कुछ डॉक्यूमेंट शो कर देता हूँ, जिसके बाद तुम्हें यकीन हो जाएगा। सरजी कहता है, नहीं, मेरी आंखें धोखा नहीं खा सकती। Beggar फिर कहता है, नहीं, इट्स इम्पॉसिबल। सरजी कहता है, सच सच कहो। सरजी अब बोलता है, ठीक है, तुम्हें सच नहीं बोलना, मैं अभी पुलिस को कॉल करता हूँ, वो तुम्हारा सच ज़रूर निकलवाएगी। सरजी उसे धोखेबाज समझ रहा था। उसके बाद Beggar खुद को कन्फेस करते हुए कहता है, ना ही वो स्टूडेंट है ना ही वो टीचर, वो एक रशियन ग्रुप में सिंगिंग का काम करता था। उसके बियर पीने की बैड हैबिट की वजह से उसके ग्रुप वालों ने उसे ग्रुप से निकाल दिया था, पर अगर वो ये बात सबको बता देता तो शायद कोई उसे भीख भी ना दे और वो भूखा मर जाएगा, इसलिए वो ऐसा करता है। तो सरजी कहता है, फिर तो तुम्हें सिर्फ कुछ काम खोजने की नीड है। सरजी कहता है, क्या तुम मेरे यहाँ लकड़ी काटने का काम करना पसंद करोगे? Beggar बोलता है, हाँ ज़रूर। उसके बाद सरजी उस Beggar को अपने घर ले जाता है और उसके घर के कुक ओल्का को बुलाकर कहता है, इसे वो जगह दिखाओ जहाँ इसे लकड़ी काटने का काम करना है। उस Beggar को ऑलरेडी बहुत ठंड लग रही थी और उसके पास एट प्रेजेंट कोई एनर्जी नहीं थी, वो बस अपना पेट भरने के लिए काम कर रहा था। सरजी उस Beggar को काम करते हुए वॉच कर रहा था। वो देखना चाह रहा था कि वो ढंग से काम कर रहा है या नहीं। वो देखता है कि ओल्का और Beggar दोनों वहाँ वुड शेड के पास थे। उसके बाद वो देखता है कि ओल्का को बहुत गुस्सा आ रहा था और वो Beggar को उस वुड शेड के अंदर धक्का देती है। उसके बाद वो Beggar खुद को बहुत वीक फील कर रहा था और वो साइड में जाके बैठ गया। उतने में ओल्का आके वहाँ वहाँ एक एक्स को पटक कर चले जाती है। अब Beggar उस लकड़ी को काटने की कोशिश की तो क्योंकि उसके पास कोई एनर्जी नहीं थी, वो उस एक्स को ढंग से उठा तक नहीं पाया। जब सरजी ने देखा तो उसको लगने लगा कि ये उसने क्या कर दिया, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिस Beggar के पास ज़रा सी भी एनर्जी नहीं है उसे वो काम पे लगा दिया। उसके बाद जब एक घंटे के बाद ओल्का वहाँ गई तो उसने सरजी को आगे बताया कि सर, सारी लकड़ियाँ काटी जा चुकी है। और सरजी ने कुक से कहा कि जाओ उस Beggar को हाफ रूबल्स दे दो। उसने ओल्का से कहा कि जाकर Beggar को ये भी कहना, अगर वो चाहे तो हर मंथ के फर्स्ट डे पे यहाँ आके लकड़ी काटने का काम कर सकता है, वो यहाँ आ सकता है, हम उसे हाफ रूबल दे दिया करेंगे। वो कहते हैं वो लोग काम भी सर्च करेंगे।
उसके बाद हर मंथ के फर्स्ट डे पे वो Beggar काम पे आ जाता था और वो हमेशा नशे में भी रहता था। उसे डेली बेसिस में हाफ रबल मिलने लगे। उसने वहाँ और भी बहुत से काम करना स्टार्ट किया, जैसे बर्फ़ हटाना, लकड़ी को शेड के ऊपर चढ़ाना और बहुत कुछ। उसको इन सब कामों के लिए ट्वेंटी फोर्टी कोपेक्स मिलता था। उसके बाद सरजी ने एक बार उस Beggar को नए ट्राउज़र्स गिफ्ट किए और अब जब सरजी अपना घर चेंज कर रहा था तो उसको सामान शिफ्ट करने के लिए किसी की नीड थी। ऐसे में उसने Beggar को हायर करने का सोचा। जब Beggar सामान शिफ्ट कर रहा था तो वो एक चीज़ नोटिस करता है कि इस बार Beggar ने बियर नहीं पी रखी थी। उसको अब भी बहुत वीक फील हो रहा था। किसी भी सामान या फर्नीचर को खिसकाने में उसे थोड़ा ज़्यादा ही टाइम लग रहा था। उसे काफ़ी ज़्यादा ठंड लग रही थी। जब वहाँ के दूसरे वर्कर्स उसका मजाक उड़ाते तो उसको एम्बेरसिंग लगता। जब फाइनली पूरा घर शिफ्ट हो गया तो Beggar ने सरजी को अपने पास बुलाया और कहा, मुझे आज तुम्हारे अंदर काफ़ी अच्छे चेंजेस दिखाई दिए, ये लो आज का तुम्हारा लेबर चार्ज रबल। और उससे उसका नाम भी पूछा। Beggar कहता है, जी मेरा नाम लशकॉफ है। सरजी कहता है, क्या तुम्हें राइटर का काम आता है? तो Beggar कहता है, हाँ जी मुझे आता है। सरजी कहता है, ये लो मेरा पास एक लेटर है, इस लेटर को लेके तुम मेरे फ्रेंड के पास चले जाओ, वो तुम्हें इस लेटर की कॉपीज़ रेडी करने के लिए कुछ अच्छा और इम्पोर्टेंट टाइम प्रोवाइड कर देगा। सरजी कहता है, अगर तुमने अच्छी राइटिंग स्किल्स शो की तो ये भी पॉसिबल है कि तुम्हें वहाँ एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगा। सरजी को एक Beggar को एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है और उसने किसी की लाइफ चेंज कर दी, ये देख बहुत खुशी हो रही थी। दो साल तक लशकॉफ और सरजी की मीटिंग नहीं हुई। उसके बाद जब सरजी मूवी देखने सिनेमा हॉल में गया हुआ था, वहाँ जब वो टिकट बाय कर रहा था तो उसके जस्ट साइड में एक स्मॉल हाइट का बंदा खड़ा हुआ था। वो वहाँ कॉपर कॉइन्स देके टिकट बाय कर रहा था। सरजी को उसका चेहरा पहचाना हुआ लगा तो वो कहता है, आर यू लशकॉफ, तुम आजकल कहाँ हो, कैसे हो, आर यू ओके, सब बढ़िया है ना? लशकॉफ कहता है, अरे सरजी तुम, मैं आजकल नोटरी का काम करने लगा हूँ, मुझे इस काम के लिए थर्टी फाइव रूबल्स मिलते हैं, I am enjoying this work. Sir ji ने उसको उसके नए वर्क के लिए कॉन्ग्रेट किया और कहने लगा, मुझे बहुत खुशी है, मैं गॉड का थैंक्स करता हूँ, उसकी वजह से वो Beggar एक अच्छा आदमी बन पाया। वो आगे कहता है, मेरी डांटने से आज लशकॉफ तुम इतने बड़े आदमी बन गए हो, मुझे बहुत खुशी है। लशकॉफ कहता है, मैं आपका जितना थैंक्स करूँ उतना कम है, आपने मुझे सही रास्ता दिखाया, मेहनत करना सिखाया और तभी मैं मुकाम पे पहुँचा हूँ। अगर आप नहीं होते तो शायद मैं आज भी बेगिंग कर रहा होता। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, आपने तो मेरी मदद की ही है, पर इससे ज़्यादा मेरी हेल्प उस कुक ओल्का ने की है। उस लेडी की वजह से मैं एक अच्छा इंसान बन पाया। वो कहता है, एक्चुअली मैं जब आपके यहाँ लकड़ी काटने आता था तो मेरे बॉडी में एनर्जी नहीं रहती थी, मेरे पास कोई एक्सपीरियंस भी नहीं था, तो मैं लकड़ी नहीं काट पाता था। तब ओल्का लकड़ी काट कर देती थी। इनफैक्ट आज तक उसने एक भी लकड़ी नहीं काटी है, जितना लकड़ी काटने का काम हुआ है, सब ओल्गा की मेहनत है। वाकई में ओल्गा बहुत दयालु लेडी है। उसने मुझे सीख दी और मैंने बियर ड्रिंकिंग छोड़ दिया और डेली बेसिस पे अपनी अच्छी खासी जीविका चला रहा हूँ, अच्छी लाइफस्टाइल जी रहा हूँ। तो गाइस आई होप कि आपको explaination समझ आ गया होगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई तो लाइक करो और चैनल पर ना तो सब्सक्राइब करो। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home stay safe, good bye.